आज की वीडियो में हम जो एयरटेल Xstream box आता है, नए वाला मॉडल है एयरटेल का, जिसमें एंड्रॉयड 10 मिलता है हमें, उसको रीसेट करेंगे। रीसेट हमें तब करना पड़ता है जब कई बार हमारा बॉक्स लैगी हो जाता है, हैंग होने लग जाता है और कई बार वो ऑन ही नहीं होता, इनिशियलाइजिंग स्क्रीन पे रुक जाता है या एक्सट्रीम लोगो पे रुक जाता है। तो उसको रीसेट कैसे करेंगे chaliye dekhte hain आज की वीडियो में। अगर हमारे एयरटेल Xstream box का इंटरफेस ओपन हो रहा है तो हमारे पास एक तरीका तो यही है, इससे हम कर सकते हैं। जैसे सेटिंग्स में जाते हैं, एंड्रॉयड सेटिंग्स, डिवाइस प्रेफरेंसेस, और उसके बाद सबसे नीचे जाने पर हमें रीसेट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ जाके हम रीसेट कर सकते हैं। अगर हमारे बॉक्स का इंटरफेस ही नहीं ओपन हो रहा तो तब किस तरह करेंगे, चलिए देख लेते हैं। तो जो पहले वाला एक्सट्रीम बॉक्स आता था उसके यहाँ पे एक रीसेट की थी, और एक तरीका ये था कि हम यहाँ से दबा के रखते थे और अडाप्टर की पावर लगा देते थे तो वो रीसेट हो जाता था। पर इसमें ऐसा नहीं है। इसका रीसेट का जो बटन है यहाँ पे दिया गया है, देखिए यहाँ पे है ये। इसमें जो सिम टूल किट वाली पिन होती है वो ले लेंगे हम और इसको ऐसे दबा के रखना है और अडाप्टर की पिन को लगा देंगे। तो चलिए जो अब बॉक्स लगा हुआ है उसको हम रीसेट करते हैं। अडाप्टर की पिन मैंने निकाल ली है। रीसेट की को ऐसे दबा के रखना है और अडाप्टर का पिन लगा देना है। अडाप्टर पिन लगा दिया है अब मैंने इसमें। तो देखिए ऐसे इरेजिंग आ जाएगा इसमें और ये हमारा बॉक्स रीसेट हो जाएगा। इसका सेटअप कैसे करना है इसकी वीडियो मैंने पहले बना रखी है, तो आप वो वीडियो देख लेना, लिंक आपको उसमें मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।